Hello students, welcome to newspaper reading article 20। अभी हाल ही में न्यूज़ में, न्यूज़पेपर्स में Love Jihad एक ऐसा टर्म था जो बहुत चलन में रहा, तो उसी से रिलेटेड हमारा आज का जो है आर्टिकल है और ये हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस में छपा था। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर भी इसको रीड कर सकते हैं न्यूज़पेपर की साइट पे। तो वीडियो देखिए और वहाँ पर जाकर रीड कीजिए तो और अच्छे से आपको जो है सेंस बनेगी इसकी। शुरू करते हैं। तो टाइटल है Uttar Pradesh is love jihad law, apostrophe का इस्तेमाल हुआ, उत्तर प्रदेश का Love Jihad कानून, and why it could be implemented vigorously, ये जो कुड बी है संभावना की बात कर रहा है, पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है, और क्यों इसकी संभावना है कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। पैसिव है, could be implemented, passive expression है, इम्प्लीमेंट का मतलब अमल में लाना, लागू करना, और क्यों इसकी संभावना है कि इसको अमल में लाया जाएगा विगरसली, विगरसली का मतलब एनर्जेटिकली। ठीक है, तो ये हमारा टाइटल हो गया। शुरू करते हैं। The issue of love jihad has been UP Chief Minister Yogi Adityanath's agenda. जो मुद्दा है, इशू है Love Jihad का, वो रहा है, हैज बीन जो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस रहा है कि वही तब से लेके अब तक, पास से लेके अब तक हमेशा से रहा है UP chief minister Yogi Adityanath का एजेंडा। अब एजेंडा के ना दो कॉमन मतलब स्टूडेंट्स आपको पता होने चाहिए। एजेंडा का पहला मतलब होता है जब कोई पॉलिटिकल इशू की हम बात करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है एट अ गिवन टाइम, उसको भी एजेंडा बोला जाता है। फिर agenda is a list of items to do in a meeting, list of items to discuss in a meeting, उसको भी हम एजेंडा बोलते हैं। तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि ये जो Love Jihad का मुद्दा रहा है योगी आदित्यनाथ का एजेंडा रहा है। अब एजेंडा का मतलब उनके लिए एक बहुत पॉलिटिकल, जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इशू रहा है, ये भी समझा जा सकता है, या उनके लिए कोई एक ऐसी चीज़ थी जो उन्होंने करनी रही, करनी थी, वो भी बोला जा सकता है। Even before he became chief minister of Uttar Pradesh, और ये जो उनके लिए जो मुद्दा रहा है ना, इवन बिफोर का मतलब है कि चीफ मिनिस्टर बनने से पहले से उनके लिए ये मुद्दा रहा है, एंड इज कंसिडर्ड, और इसको माना जाता है क्लोज टू हिज हार्ट, इसको माना जाता है उनके लिए important. Close to his heart मतलब ये मुद्दा उनके दिल के करीब है, उनके लिए इंपॉर्टेंट है। He has never shied away from being vocal about it. Shy away एक एक्सप्रेशन है, शाई अवे फ्रेज है जिसका मतलब है किसी चीज़ को अवॉइड करना, और अवॉइड क्यों करना, क्योंकि आप उसको करने से या तो डरते हैं या कॉन्फिडेंट नहीं है। तो he has never shied away, तो जो योगी आदित्यनाथ है वो कभी शाई अवे नहीं है, वो कभी डरे नहीं है, उन्होंने कभी अवॉइड नहीं करा है किस चीज़ को, फ्रॉम बीइंग वोकल, इस बारे में वोकल होने से। जब आप किसी चीज़ के बारे में वोकल होते हैं ना, उसको बहुत एग्रेसिवली बोलते हैं, बहुत फोर्सफुली बोलते हैं, बार बार बोलते हैं, तो इस मुद्दे को लेके बोलने से कभी भी उन्होंने जो है शाय अवे नहीं करा है, कभी भी बोलना इसके बारे में अवॉइड नहीं करा है।
As the Uttar Pradesh cabinet cleared a draft ordinance against forceful interfaith conversions और the so called love jihad, इस एज को व्हेन कर लो आप, व्हेन पढ़ लो। जब उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने क्लियर किए, क्लियर्ड पास्ट टेंस, क्या क्लियर करो उन्होंने? अ ड्राफ्ट ऑर्डिनेंस, अध्यादेश की बात हो रही है, किसके विरुद्ध? Against forceful interfaith conversion. Forceful का मतलब जबरन किए गए, इंटरफेथ कन्वर्जन्स का मतलब धर्म परिवर्तन की बात हो रही है। कि हम क्या बोल रहे हैं कि जब उत्तर प्रदेश ने क्लियर करे, क्या क्लियर करो उन्होंने? अध्यादेश क्लियर करे जबरन धर्म परिवर्तन के विरुद्ध, और the so called love jihad, या जिसको Love Jihad का भी नाम दिया जाता है, amid similar steps by other states. Amid का मतलब in the middle of, during, और ये जो सिमिलर स्टेप्स दूसरे राज्यों में भी लिए गए, देयर इज अ सेंस, उस दौरान एक सेंस, एक आभास ये है that the law would be implemented more vigorously, ये जो कानून है इसको ज़्यादा विगरसली जो है इम्प्लीमेंट करा जाएगा, ज़्यादा एनर्जेटिकली इसको इम्प्लीमेंट करा जाएगा उत्तर प्रदेश में than in in any other state. अगर किसी और स्टेट से तुलना करें जहां पर यह कानून पास हुआ है या कानून पास होने की जो है कगार पे है, तो ऐसा आभास होता है, ऐसी फीलिंग है कि उत्तर प्रदेश में इसको जो है ज़्यादा एनर्जेटिकली जो है इम्प्लीमेंट किया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर स्टूडेंट मैं ये वुड बी वाला स्ट्रक्चर जो है कर रहा हूँ, ऐसे भी तो लिख सकते थे विल बी इम्प्लीमेंटेड, तो वुड बी जो है ना यहाँ पर एक इमेजिनरी सिचुएशन है, कल्पना कर रहे हैं इस बात की, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, तो इसलिए वुड बी का इस्तेमाल किया। अब जब मॉडल्स पढ़ते हैं तो उस चीज़ को हम in detail पढ़ाते हैं, लेकिन अभी जो पढ़ चुके हैं उनको थोड़ा रिमाइंड करो कि वुड बी जो है ये वही जो मॉडल है वुड, जो कि इमेजिनरी सिचुएशन के लिए यूज़ करा जाता है। आगे बढ़ते हैं। The Uttar Pradesh State Law Commission in its report submitted before the Chief Minister a year ago, Uttar Pradesh के स्टेट लॉ कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में जो सबमिट की गई थी चीफ मिनिस्टर के सामने एक वर्ष पहले, हैड प्रपोज्ड, तो उन्होंने प्रस्तावित किया था सच अ लॉ, ऐसा कानून, इन द स्टेट, राज्य में, citing rising incidents of forced religious conversions और conversions through fraudulent ways. Citing का मतलब क्या है? उदाहरण देते हुए। जब आप किसी चीज को साइट करते हो तो उसको एज एन एग्जाम्पल प्रस्तुत करते हो या एज अ प्रूफ प्रस्तुत करते हो। तो उन्होंने जब ये प्रस्ताव दिया था ना, तो उन्होंने उदाहरण दिया था किसका? राइजिंग इंसिडेंट्स का, बढ़ते हुए ऐसे इंसिडेंट्स का, किसका? जबरन किए गए धर्म परिवर्तन का, या परिवर्तन किस माध्यम से? फ्रॉडुलेंट तरीके से। फ्रॉडुलेंट का मतलब डिसऑनेस्ट, अनट्रू, छल से किए गए जो है ऐसे धर्म परिवर्तन का उदाहरण देते हुए जो है Uttar Pradesh state law commission ने प्रस्तावित किया था ऐसा एक कानून। आगे बढ़ते हैं। However as different states are mulling, mulling बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, मुलिंग नहीं बोलना, क्या बोलना है इसको? मलिंग।
तो however different as different states are mulling bringing a similar law, the Uttar Pradesh government is ready to implement. अब जबकि जो है ना विभिन्न जो राज्य हैं मल कर रहे हैं, मल का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ पे विचाराधीन होना, बहुत डीपली उसको सोचना निर्णय लेने से पहले। तो जबकि जो डिफरेंट स्टेट्स हैं वो विचाराधीन है ऐसा एक कानून लाने पर बहुत डीपली सोच रहे हैं। द उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट, उसी समय पे जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है ना वो तो तैयार बैठी है क्या करने के लिए, इसको लागू करने के लिए। यानी कहने का मतलब है कि जबकि अभी अगले स्टेट्स में तो डिस्कशन ही चल रहा है, विचार ही चल रहे हैं, यहाँ पर तो कानून को इम्प्लीमेंट करने का भी क्या है, तैयारी हो चुकी है। आगे क्वेश्चन है, why are there apprehensions about the implementation of the law in UP. Apprehensions बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एप्रीहेंशंस डर को बोलते हैं, फियर को बोलते हैं, तो बोल रहे हैं डर क्यों है अगर लागू किया जाता है इस लॉ को यूपी में, तो डर क्यों है लोगों के बीच। The issue of love jihad has been on UP chief minister Yogi Adityanath agenda. ये जो मुद्दा है Love Jihad का, ये UP chief minister Yogi Adityanath के एजेंडा पे रहा है, टू डू लिस्ट में रहा है, उनके लिए इंपॉर्टेंट रहा है even before he became chief minister of Uttar Pradesh. उन और कब से इंपॉर्टेंट रहा है उनके लिए, वो चीफ मिनिस्टर बने भी नहीं थे अभी उत्तर प्रदेश के, तब से रहा है। And is considered close to heart, और ये मुद्दा उनके दिल के करीब माना जाता है। ये पैराग्राफ अभी पीछे भी आया था। While the Bharatiya Janata Party did not mention the word love jihad in its poll agenda, हालांकि भारतीय जनता पार्टी ने मेंशन नहीं किया था, did not mention past tense, उन्होंने जिक्र नहीं किया था Love Jihad वर्ड का अपने पोल एजेंडा में। हर पार्टी अपना मैनिफेस्टो बताती है, वो बताती है कि जब वो पावर में आएगी क्या करेगी। उस समय पे भारतीय जनता पार्टी ने Love Jihad वर्ड यूज नहीं करा था। कब? जब in previous state assembly election, जब पिछले प्रीवियस जो है, जब पिछले स्टेट इलेक्शन हुए थे तब उन्होंने ये जो है वर्ड डिस्कस नहीं किया था, वर्ड मेंशन नहीं किया था। Adityanath even as Gorakhpur MP, लेकिन आदित्यनाथ जो जब गोरखपुर के एमपी ही थे ना, इवन जो है ना ऐसी वही तरह जब वो गोरखपुर के एमपी ही थे, never shied away from being vocal about it, तब भी उन्होंने क्या नहीं करा, कभी कोई उनको झेप नहीं हुई, कभी उन्होंने अवॉइड नहीं करा इसके बारे में वोकल होने से। इसके बारे में वोकल होने मतलब इसके बारे में उन्होंने बहुत एग्रेसिवली बात करी, हमेशा बढ़ चढ़ के बात की, बार बार बात की। तो यानी कहने का मतलब है कि जबकि भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव के दौरान या चुनाव के मैनिफेस्टो में या चुनाव के एजेंडा में Love Jihad का इस्तेमाल नहीं करा वर्ड का, लेकिन योगी आदित्यनाथ जो, जो उस समय पे चुनाव से पहले जो क्या थे, गोरखपुर के एमपी थे, मुख्यमंत्री बनने से पहले जब वो एमपी थे, तब भी वो क्या है इसके बारे में बोलने से उनको कोई परहेज नहीं रहा। हिज आउटफिट, अब आउटफिट का मतलब आप दल समझ लो, ऑर्गेनाइजेशन समझ लो, उनकी organisation Hindu Yuva Vahini which is not much active at present, जो कि अभी काफ़ी सक्रिय नहीं है, हैड एक्टिवली वर्कड, तो उसने बहुत सक्रिय ढंग से काम करा था। क्या करने के लिए? टू चेक, चेक करने का मतलब है सीमित करना, रोकना, इसको एलिजेड रिलीजियस कन्वर्जन्स को।
कहाँ पे? इन ईस्टर्न उत्तर प्रदेश। अब ये जो एलिजेड है ना वर्ड, इसको यूज करना सीखे। अब अखबार पढ़ोगे ना तो ये भरा हुआ आता है पूरा अखबार एलिजेड एलिजेडली से। मतलब क्या होता है, जब भी हम किसी चीज़ को एलिजेड बोलते हैं ना, उसका मतलब क्या, आपने वो स्टेट कर दी, आपने वो मेंशन कर दिया, लेकिन वो अभी तक प्रूव नहीं हुई कि ऐसा हुआ है या ऐसा नहीं हुआ। तो एलिजेड रिलीजियस कन्वर्जन का मतलब क्या है कि कथित तौर पे जो रिलीजियस कन्वर्जन होते थे ईस्टर्न यूपी में, उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी युवा हिंदू युवा वाहिनी, वो बहुत सक्रिय ढंग से क्या करती थी, उसको रोकने का काम किया करते थे। एज एज चीफ मिनिस्टर, बतौर chief minister, he termed it a dangerous trend, उन्होंने उसको एक डेंजरस ट्रेंड बताया। During a rally in Kerala, Kerala में एक रैली के दौरान in 2017, and is the first CM, और वो फर्स्ट सीएम है टू टेल हिज ऑफिसर्स, अपने ऑफिसर्स को निर्देश देने वाले, बताने वाले किस चीज़ के लिए, to bring in a law, एक कानून बनाने के लिए, to control incidents of love jihad in August this year. मतलब वो पहले सीएम है जिन्होंने अपने ऑफिसर्स को बोला कि कानून बनाओ Love Jihad के इंसिडेंट्स को रोकने में, और ये चीज़ जो है अगस्त महीने की बात हो रही है। यहाँ आगे बात हो रही है what prompted the state to draft the law now, तो किस चीज़ ने प्रॉम्प्ट करा, प्रॉम्प्ट करा मतलब क्या, इनकरेज करा स्टेट को कि वो अब कानून बनाए। In the past few months, पिछले कुछ महीनों में, cases of alleged love jihad, तो केसेस किसके, कथित रूप से Love Jihad के जो केस थे, हैव बीन रिपोर्टेड, वो रिपोर्ट किए गए हैं, from different parts of the state, राज्य के विभिन्न भागों से, खास तौर पे ईस्टर्न और सेंट्रल यूपी से। In a case that triggered the decision, एक ऐसे मामले ने जिसको इस डिसीजन को ट्रिगर करा। ट्रिगर करने का मतलब, अब ये बंदूक का ट्रिगर जो होता है वो नाउन होता है, ट्रिगर एक एक्शन है, ट्रिगर कोई भी चीज़ है जो किसी एक्शन की शुरुआत करवा दे, इनिशिएट करवा दे। तो एक ऐसे मामले ने जो जिसने इस निर्णय को ट्रिगर करा, अ ग्रुप ऑफ पेरेंट्स, एक पेरेंट्स के ग्रुप ने from a particular locality in Kanpur, Kanpur के विशेष इलाके से, had met senior police officials, वो लोग मिले थे सीनियर पुलिस ऑफिशियल से, विद अ कंप्लेन, एक कंप्लेन के साथ, that their daughters are being allegedly trapped, कि कथित तौर से उनकी बेटियों को ट्रैप करा जा रहा है। ट्रैप का मतलब है फंसाया जा रहा है, by Muslim man, Muslim man के द्वारा, and are now seeking their help, और अब उनकी जो बेटियां हैं वो मदद मांग रही है, मदद ढूंढ रही हैं उनकी, क्या करने के लिए, टू हेल्प फ्री देमसेल्व्स, अपने आप को फ्री करने के लिए, अपने आप को मुक्त करवाने के लिए। बाद में later a special investigating team was formed, बाद में एक विशेष इन्वेस्टिगेटिंग टीम का गठन किया गया, to look into the allegations, allegations इल्जाम हो गए, ब्लेम हो गए, इन इल्जामों की तफ्तीश करने के लिए, छानबीन करने के लिए, लुक इनटू का तो पेयर बनता ही है इन्वेस्टिगेट करने के लिए। इन सम केसेस दो, गर्ल्स रिफ्यूज टू एक्सेप्ट, लेकिन कुछ मामलों में हालांकि गर्ल्स ने जो है रिफ्यूज कर दिया, मना कर दिया ये स्वीकार करने से, that they were lured into marriage, कि उनको ल्योर किया गया शादी के लिए। ल्योर इनटू का मतलब क्या, किसी को ट्रिक करके कुछ करवा देना। तो कुछ केसेस में तो लड़कियों ने माना ही नहीं ये बात कि उनको छल से या धोखे से शादी करवाई गई, ऐसा उन्होंने माना ही नहीं, यानी उन्होंने बोला हमने शादी जो अपनी इच्छा से करी। There were incidents reported from other districts, incidents report हुए दूसरी डिस्ट्रिक्ट से, जैसे कि Lakhimpur Kheri. What is the propose UP law on love jihad? अब इसमें हमको इन्फॉर्मेशन मिलेगी ये जो प्रस्तावित यूपी लॉ है Love Jihad, तो वो है क्या। The proposed law cleared by the Uttar Pradesh cabinet, जो ये प्रस्तावित लॉ है जिसको क्लियर करा गया उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा, डिफाइंस, वो परिभाषित करता है पनिशमेंट एंड फाइन, पनिशमेंट को और जुर्माने को अंडर थ्री डिफरेंट हेड्स। और ये जो पनिशमेंट और जुर्माना है ये तीन श्रेणियों में है। Those found guilty of conversion, guilty of का पेयर बनता है, वे लोग जो पाए जाते हैं दोषी कन्वर्जन के, परिवर्तन के, डन थ्रू मिसरिप्रेजेंटेशन, जो कि किया जाता है मिसरिप्रेजेंटेशन के द्वारा। मिसरिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या हुआ, गलत तरीके से किसी चीज को प्रस्तुत करके, बल से, फोर्स, अनड्यू इन्फ्लुएंस, अनड्यू का मतलब एक्सेसिव, एक्सट्रीम प्रभाव डाल के, अब इनकी इन्फ्लुएंस पावर की हो सकती है, पैसे की हो सकती है। कोअर्शन, कोअर्शन जबरदस्ती होगी, किसी चीज से, किसी से जबरन कुछ करवाना। एल्योरमेंट, एल्योरमेंट मतलब किसी चीज को लालच दे के आकर्षित करना। और बाय एनी फ्रॉडुलेंट मीन्स, या और भी किसी धोखे से, in contravention of the law, contravention मतलब वायलेशन, और जो कि ये देखा जाए कि जो कि उल्लंघन है कानून का, तो ऐसे में would face jail term of one to five years, ऐसे में वो व्यक्ति जो है फेस करेगा जेल टर्म एक से पाँच साल की, and a minimum fine of rupees fifty thousand, और एक मिनिमम फाइन लगभग कितने का, पंद्रह हजार रुपए का। ये पहला जो है श्रेणी। इन केस सच कन्वर्जन, दूसरा केस है कि अगर, इन केस को आप ये भी पढ़ सकते हो, अगर इस प्रकार के जो परिवर्तन है इज ऑफ अ माइनर, वो किसी माइनर के, माइनर वो जो अट्ठारह साल से कम है, अ वुमेन कोई स्त्री है जो कि शेड्यूल्ड कास्ट है या शेड्यूल्ड ट्राइब से है, देन दोज फाउंड गिल्टी, फिर जो गिल्टी पाए जाते हैं वुड हैव टू फेस, उन्हें सामना करना पड़ेगा एक जेल टर्म का फ्रॉम थ्री टू टेन ईयर, जो से तीन से दस वर्ष की हो सकती है, with a minimum fine of rupees पच्चीस हज़ार, जाके मिनिमम फाइन पच्चीस हज़ार हो सकता है। और तीसरी श्रेणी क्या होगी, on the other hand if such conversion is found at the mass level, और दूसरी तरफ अगर ऐसा कन्वर्जन, ऐसा परिवर्तन पाया जाता है कि वो मास लेवल पे किया जा रहा है, बड़े स्तर पे किया जा रहा है, लार्ज स्केल पे करा जा रहा है। अक्सर अखबारों में खबर आती है ना, खबर आती है ना कि पूरा गांव का गांव जो है उन्होंने हिंदुइज्म त्यागा और वो क्रिश्चियनिटी में चले गए, जैनिज्म में चले गए, इस प्रकार की बात हो रही है कि अगर ऐसा कुछ पाया जाता है देन दोज गिल्टी, ऐसे में जो लोग दोषी हैं वुड फेस जेल टर्म, ऐसे में जो है वो जेल टर्म का सामना कर सकते हैं जो कि तीन से दस वर्ष की हो सकती है, with a minimum fine of rupees fifty thousand, और मिनिमम फाइन, मिनिमम जुर्माना पचास हजार का हो सकता है। तो ये तीन अलग अलग श्रेणियों में है।
In an another significant provision, एक और इंपॉर्टेंट प्रावधान के अनुसार, the proposed law termed as Uttar Pradesh विधि विरुद्ध धर्म संपरिवर्तन प्रतिषेध अध्यादेश 2020, prohibition of unlawful religious conversion proposes. तो एक और इंपॉर्टेंट प्रावधान जो कि इस कानून का है, नाम बता रखा है, वो प्रस्तावित करता है, प्रपोजेज हमारा मेन वर्ब हो गया, वो क्या प्रस्तावित करता है, अमंग अदर थिंग्स, दूसरी चीजों के साथ साथ, that a marriage will be declared शून्य, कि मैरिज को यहाँ पर क्या डिक्लेयर कर दिया जाएगा, शून्य, नल एंड वॉइड, खारिज कर दिया जाएगा। इफ द सोल इंटेंशन, कि अगर एकमात्र जो इरादा है, नियत है इस शादी का, वो है, वो क्या है, कि to change the girl's religion, मानी यानी वो बोले कि अगर शादी कोई होती है यार जिसमें ये नजर आता है कि शादी करने वाले का ये एकमात्र इरादा है कि वो लड़की का धर्म परिवर्तन कर दे, तो ऐसी शादी को भी खारिज कर दिया जाएगा, नल एंड वॉइड कर दिया जाएगा। आगे who can convert and how can they do it under the proposed law, कौन कन्वर्ट कर सकता है और कैसे कर सकता है इस प्रस्तावित कानून के अनुसार। Under the new proposed law, इस नए अंडर द, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत आता है, बीनीथ अंडरनीथ लिखा जाता है, तो कानून के तहत, रूल्स के तहत, गाइडलाइंस के तहत हमेशा अंडर आएगा। तो नए प्रस्तावित कानून के अनुसार anyone wanting to convert into another religion, कोई भी जो चाहता है, वांटिंग पार्टिसिपल हो गया, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता था anyone who wants to convert into another religion, कोई भी जो कन्वर्ट करना चाहता है दूसरे रिलीजन में, वुड हैव टू गिव। अब सारी imaginary situation of the future है, विल नहीं लिखा हुआ, क्या लिखा है, वुड, उनको देना पड़ेगा क्या, इट इन राइटिंग, इसको लिखित में, इसको to the district magistrate, district magistrate को at least two months in advance, कम से कम दो महीने पहले। The government is suppose to, फिर अभी अभी क्या देखो गवर्नमेंट से ये एक्सपेक्टेड, अभी गवर्नमेंट ने करा नहीं है। The government is supposed to prepare a format, यानी गवर्नमेंट से ये एक्सपेक्टेड है, गवर्नमेंट एक फॉर्मेट देगी फॉर द एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन का, एंड द इंडिविजुअल और व्यक्ति विशेष को has to fill the application, उस एप्लीकेशन को भरना होगा for conversion in that format, conversion के लिए, परिवर्तन के लिए उस फॉर्मेट के अनुसार। हाउएवर अंडर द न्यू, लेकिन नए लॉ के अनुसार it would be the responsibility, ये जिम्मेदारी होगी ऑफ द वन, वन का मतलब दैट पर्सन, उस व्यक्ति की, going for the religious conversion, जो कि जा रहा है इस धर्म परिवर्तन के लिए, टू प्रूव, क्या जिम्मेदारी होगी उसकी, ये प्रूव करना that it is not taking place forcefully, कि ये फोर्सफुली जबरन नहीं हो रहा है, और विद एनी फ्रॉडुलेंट मीन्स, या किसी धोखाधड़ी से ये नहीं हो रहा है, यानी कि जो धर्म परिवर्तन कर रहा है उस पर जिम्मेदारी है कि प्रूव करे वो, ये जबरन भी नहीं हो रहा और धोखाधड़ी से भी नहीं हो रहा। In case any violation is found, और अगर कोई उल्लंघन देखा जाता है इसमें, अंडर दिस प्रोविजन, इस प्रावधान में, then one faces, then one faces, then that person faces a jail term, from six months to three years, तब वो फेस कर सकता है जेल टर्म जो कि छः महीने से तीन वर्ष की हो सकती है, and a fine of minimum ten thousand rupees, और मिनिमम फाइन जो है दस हज़ार रुपये का वहाँ पे हो सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, पूरा अब हमको ये भी समझ आ गया कि यूपी ने जो लॉ पास करा है वो क्या है, Love Jihad टर्म भी क्लियर हो गया और बहुत सारे वर्ड भी सीखे। मैं स्लोली स्क्रीन को आगे ले जाऊंगा, आप क्या करेंगे, पॉज करेंगे, कॉपी करेंगे, pause and copy, add to vocabulary. बहुत अच्छे वर्ड्स हैं, एग्जाम में जरूर देखने को मिलेंगे। Pause and copy, add to vocabulary. This is the last slide, और इसके साथ हमारा ये आर्टिकल पूरा होता है। इसी तरीके के एक और इंटरेस्टिंग आर्टिकल के साथ अगेन। इस आर्टिकल में मेरी तरफ से इतना ही। Thank you.